नेताजी की जयंती पर देवसदन में परिचर्चा व कवि गोष्ठी। कुल्लू नेताजी सुभाष चंद्र बोस की 125वीं जयंती के उपलक्ष्य में कुल्लू के देवसदन में भाषा एवं संस्कृति विभाग द्वारा कवि गोष्ठी व परिचर्चा का आयोजन किया गया। इसमें जिला के जाने माने इतिहासकारों, कवियों, लेखकों व बुद्धिजीवियों ने भाग लिया। जिला भाषा अधिकारी सुनीला ठाकुर विशेष तौर पर उपस्थित रही। पर्वतारोहण संस्थान मनाली के पूर्व निदेशक कैप्टन रणधीर सिंह सलूरिया ने बतौर मुख्य अतिथि अपने संबोधन में सुभाष चंद्र बोस की जीवनी पर प्रकाश डाला। उन्होंने कहा कि नेताजी आज़ादी के लड़ाई के अग्रदूत थे, जिन्होंने अंग्रेजी हुकूमत के विरुद्ध लड़ने के लिए आज़ाद हिंद फौज का गठन किया था। उनके द्वारा दिया गया जय हिंद का नारा राष्ट्रीय नारा बन गया। उन्होंने तुम मुझे खून दो, मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा जैसे क्रांतिकारी नारों से देश के युवाओं में जोश भरने का काम किया। दिल्ली चलो का नारा भी उन्होंने ही दिया था। 21 अक्टूबर 1943 को सुभाष चंद्र बोस ने आज़ाद हिंद फौज के सर्वोच्च सेनापति की हैसियत से स्वतंत्र भारत की अस्थायी सरकार तक बना दी थी। उन्होंने कहा कि नेताजी के गुरु रास बिहारी बोस पर जब अंग्रेजी हुकूमत ने जिंदा अथवा मुर्दा पकड़ने पर एक लाख रुपए का इनाम रखा था, उस समय वह भूमिगत हो गए थे और उनके घर में कई दिनों तक रहे थे। आज भी इनकी मूर्ति लाहौल स्पीति के जिला मुख्यालय केनलग में स्थापित है। कार्यक्रम की अध्यक्षता करते हुए वरिष्ठ साहित्यकार सत्यपाल भटनागर ने भी नेताजी की जीवनी पर प्रकाश डाला तथा उनके क्रांतिकारी विचार साझा किए। उन्होंने कुल्लू जिला से संबंध रखने वाले आज़ाद हिंद फौज मन शामिल स्वतंत्रता सेनानियों के बारे में भी चर्चा की। परिचर्चा के दौरान हीरा लाल ठाकुर व देवेंद्र गौड़ ने नेताजी पर शोधपत्र पढ़े। डॉक्टर सीताराम ठाकुर, डॉक्टर सूरत ठाकुर, धनेश गौतम, जी सी चंबयाल व युवराज बोध ने शोधपत्र पर चर्चा की। इसके अलावा अमरा देवी, भगवान प्रकाश, अनिता, कमलचंद, संगीता, वैशाली विष्ट, विक्रांत, शालू देवी, अनुरंजनी गौतम, इंदु नवनीत भारद्वाज, भूपेंद्र गौतम, पंडित लीला गोपाल शर्मा, रामकृष्ण शर्मा, मनमोहन गौतम, हिरासत अली खान, गगन विजय, भवानी सिंह आदि ने कवि गोष्ठी में भाग लेकर नेताजी सुभाष चंद्र बोस को विनम्र श्रद्धांजलि अर्पित की।
वर्ष में इस साल पहली बार नेताजी सुभाष चंद्र बोस के नाम पर पराक्रम दिवस उनकी जयंती पर मनाया जा रहा है। और आज जिला कुल्लू में भाषा एवं संस्कृति विभाग हिमाचल प्रदेश सरकार द्वारा उनकी जयंती पर एक कार्यक्रम हुआ। और इसमें जो नेताजी के आज़ाद हिंद फौज में जो सिपाही रहे हैं कुल्लू से, उन पर चर्चा हुई, जिन्होंने आईएनए में अपना योगदान दिया और कंधे से के व्यक्तित्व और कृतित्व पर अपनी कविता सुनाई और उससे एक सबके अंदर एक जोश पैदा किया। इसमें खैर आधिकारिक रूप से तो अभी कुछ नहीं कहा जा सकता, परंतु इतना ज़रूर कहा जा सकता है कि एक तो ये बात सामने आती है कि वो उनका शव नहीं और बातचीत चली तो उससे मुझे लगता है कि ये सुभाष चंद्र बोस जी। साथ में जैसे लगबेली के जो है बुधराम जी कह रहे थे कि वो भी आईएनए में रहे हैं, तो उन्होंने भी कहा कि वही सुभाष चंद्र जी बोस थे, परंतु ये अलग बात है कि उन्होंने क्यों अपने आप को छुपाया, ये अभी और बातचीत चली तो उससे मुझे लगता है कि ये सुभाष चंद्र बोस जी।
कुल्लू से Aapka Faisla TV के लिए धनेश गौतम की रिपोर्ट।